बिबॉस सीजन 13 के बाद आक्टरिस रश्मी देसाई को उनके फैंस की तरफ से बहुत सारा प्यार मिला है और इस बात में कोई दौर आये नहीं कि रश्मी देसाई इन दिनों जमकर सोशल मेडिया पर वाइरल भी हो रही है और फैंस की बीच मशहूर भी हो चुकी है पहली से भी ज्यादा वेल इसी के चलते अब नागिन सीजन 4 का हिस्सा भी रश्मी देसाई को बनाया जा चुका है रश्मी देसाई की धमाकेदार एंट्री हुई नागिन सीजन 4 में और इसी के साथ फैंस के दिलों की धड़कनी बढ़ गई क्योंकि उनका रोल ही इतना ज्यादा मिस्टीरियस है एक तक अपूर हमेशा ही नए-नए कैरेक्टर्स को नए-नए किरदारों को रूबरू करवाती है डागिन सीजन 4 में और इस बार भी उन्होंने ऐसा ही किया है शलाखा के किरदार के साथ रश्मीर देसाई जो किरदार निभा रही है उसका नाम है शलाखा और वो देव की पतनी के तौर पर आ रही है नजर अब यहाँ पर देव की है दो-दो बीव्या तो कहानी में धेर सारी ट्विस्ट और टर्म्स तो है ही लेकिन साथ में शलाखा की ऐइडेंटिटी भी सवाल पैदा करती है क्या कि यह शलाखा है कौन? अचानक से कहा से वो देव और बिंदा की जिन्दगी में आ गई है प्रिंदा को जानती है लेकिन यह बात बिंदा नहीं जानती और साथ ही शलाखा का किरदार भी एक नागिन का ही होगा यानि की रश्मी देसाई भी एक नागिन का ही किरदार सीरिल नागिन सीजन 4 में निभाएंगी बात अगर उनकी जर्णी की करें तो फिलहाल उनकी जर्णी के बारे में कुछ भी क्लियर नहीं हो पाया है कि वो एक या दो एपिसोड के लिए ही है या फिर लंबे वक्त कर वक्त तक इस शो का हिस्सा रहेंगी साथी आपको ये भी बता दें कि रश्मी देसाई हाल ही में एक रांप वॉक पर नजर आई बॉंबे टाइम्स का ये फाशन शो था जहां पर उन्हें जम कर ट्रोल किया गया है उनकी ही ड्रेसिंग सेंस के लिए वेल आपने बिल्कुल सही सुना कि रश्मी देशाय जो अपने अच्छी ड्रेसिंग सेंस के लिए जानी जाती है अपनी खूपसूरती के लिए जानी जाती है उन्हें बॉम्बे टाइम्स के रांप वॉक पर काफी ज्यादा ट्रोलिंग सेहनी पड़ी है खैर अब देखना दिल्चस्प होगा कि नागिन सीजन 4 का हिस्सा बनने के बाद रश्मी की करियर में उनकी फान फॉलोइंग में और क्याथ क्या चान लगते हैं और साथ ही नागिन सीजन 4 कौन से पड़ाव पर आगे नजार आता है देवर बृंदा की जिंदगी कौन सा नय मोड लेती हुई दिखाई देती है आज के लिए इतना ही ऐसी ही टेलेविशन से जुड़ी खबरों के लिए लेटस्ट अपडेट्स के लिए सीडिल से जुड़ी लेटस्ट खबरों के लिए सब्स्क्राइब तो और चानल टेली नेटवर्क